देखिए, इस वीडियो में हम देखते हैं कि अगर हमारा व्हील लॉक्ड हो गया है, speed sensor faulty हो, speed sensor में फॉल्ट आ गया है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए, अगर व्हील लॉक हो जाएगा या speed sensor fault हो जाएगा तो हमें जो मैसेज मिलेगा वो मैसेज मिलेगा no load locked wheel detected, check and verify whether the locked wheel और सेंसर faulty. मतलब मैसेज आएगा कि नो लोड का मैसेज आएगा और locked wheel detected मतलब व्हील लॉक हो गया ऐसा डिटेक्ट किया गया है, तो आपको ये वेरीफाई करना है कि व्हील लॉक हुआ है या फिर सेंसर में फॉल्ट आया है, वो हमें वेरीफाई करना है। तो अगर आपका व्हील लॉक्ड हुआ है तो व्हील लॉक्ड हुआ है तो क्या होगा, मूव लोको को मूव हमें नहीं करना है और एलपीसी और होमसेड को बता देना है। अगर हमारा व्हील लॉक हो गया है तो, तो हम लोको को मूव नहीं करेंगे। अगर हमारा speed sensor में फॉल्ट आया है, speed sensor में फॉल्ट आया है तो speed sensor को हम डिसेबल करने के बाद में, speed sensor disable करने के बाद में जो प्रोसेस किया जाता है वो यहाँ पर दिया हुआ है कि क्या-क्या हमें प्रोसेस करना है। अगर हमारे पास में जैसे speed sensor हमने डिसेबल कर दिया, अगर हमारे पास में ईएमडी लोकोमोटिव है तो ईएमडी लोकोमोटिव में हम क्या करेंगे, मेन मेन्यू में जाएंगे, locked wheel को हम क्या करेंगे, प्रेस करेंगे, एफ थ्री से उसको सेलेक्ट करेंगे, फिर एफ वन से उसको डिसेबल कर देंगे, फिर एफ फोर से वापस से स्टेटस चेक करेंगे और वापस एग्जिट दबा करके बाहर आ जाएंगे। तो क्या प्रेस करना है, फिर एफ फोर से स्टेटस चेक करके वापस बाहर आ जाना है। ये तो है ईएमडी के अंदर प्रोसेस। अगर आपका सेंसर फॉल्ट हुआ है लेकिन लोकोमोटिव आपका मेधा लोकोमोटिव है तो आपको क्या करना होगा, उसको आपको ट्रैक्शन मोटर को कटआउट करना होगा। किसके द्वारा, by switching off TC, DLC और TCC blower circuit breaker of concern traction motor. मतलब उस ट्रैक्शन मोटर का, जिस ट्रैक्शन मोटर को आपको कटआउट करना है उसके आपको सर्किट ब्रेकर को ऑफ करना होगा। कौन कौन से सर्किट ब्रेकर होंगे उस ट्रैक्शन मोटर के, टीसी सर्किट ब्रेकर होगा, डीएलसी सर्किट ब्रेकर होगा, TCC circuit breaker, TCC blower circuit breaker होगा। तो ये ट्रैक्शन मोटर के सर्किट ब्रेकर आएंगे, उनको हमें स्विच ऑफ करना होगा, तब जा कर के हम ट्रैक्शन मोटर को कटआउट कर सकते हैं। तो मेधा लोकोमोटिव में ये प्रोसेस है। और सीमेंस लोकोमोटिव में क्या प्रोसेस है, जैसे speed sensor में फॉल्ट आएगा, सीमेंस लोकोमोटिव की क्या प्रोसेस रहेगी। अगर सीमेंस लोकोमोटिव हमारा डुअल कैब का है तो हमें सिक्स प्रेस करना है ताकि हम wheel status, lock wheel status उसको चेक कर सके। उसके बाद डिफेक्टिव व्हील को हमें सिलेक्ट करना है, मतलब select defective sensor by arrow key, arrow key से हमें डिफेक्टिव सेंसर को सेलेक्ट करना है और उसके बाद में प्रेस ई करना है ताकि उसको डिसेबल कर सके, क्योंकि सीमेंस में ई प्रेस करके हम उसको डिसेबल करते हैं। और उसके बाद में प्रेस है ताकि वापस से हम मेन मेन्यू में जा सके।
लेकिन अगर हमारा सीमेंस का लोकोमोटिव सिंगल कैब वाला है तो हमें क्या करना होगा? अगर सीमेंस का लोकोमोटिव सिंगल कैब वाला है, सिंगल कैब वाला है तो हमें पाँच नंबर प्रेस करना है। पाँच नंबर हमारा कंबाइंड ऑप्शन रहेगा ट्रैक्शन मोटर कटआउट के लिए और व्हील लॉक के लिए, दोनों के लिए हमारा पाँच नंबर ही क्या रहेगा, कंबाइंड रहेगा, चाहे व्हील व्हील डिटेक्ट करना हो या फिर ट्रैक्शन मोटर को कटआउट करना हो या लॉक व्हील का स्टेटस चेंज करना हो, पाँच से ही हम करेंगे, पाँच नंबर से ही। तो ये सीमेंस लोकोमोटिव के सिंगल कैब होता है, जबकि डबल कैब रहेगा तो छः से हमें करना है, और अगर सिंगल कैब है तो हमें पाँच से करना है। डबल कैब रहेगा तो छः और ई का हम यूज करेंगे और जीरो का यूज करेंगे, और अगर हमारा डबल सिंगल कैब है तो सिर्फ पाँच का ही हम यूज करेंगे। तो इस तरीके से अगर हमारा व्हील लॉक हुआ है या speed sensor faulty है तो उसकी ट्रबल शूटिंग हम कर सकते हैं। धन्यवाद।